नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में हम ऐसे इम्पोर्टेन्ट टॉपिक पर बात करेंगे जो कि हर किसी को पता होने चाहिए, फिर चाहे किसी भी फील्ड में वर्किंग है। लॉ स्टूडेंट और एडवोकेट भाइयों के लिए खास जानकारी है आज की इस वीडियो में। भाषा बिल्कुल सरल और सबके समझ में आने लायक है, इसलिए किसी को समझने में कोई परेशानी नहीं होगी। फिर भी अगर कोई परेशानी है तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं सुधार करने की पूरी कोशिश करूंगा। दोस्तों, एक शब्द है क्रिमिनल जूरिस्प्रूडेंस, जिसको हिंदी में कहते हैं आपराधिक न्यायशास्त्र। लॉ स्टूडेंट्स और संबंधित फील्ड के लोग इसके बारे में अच्छे से जानते होंगे, लेकिन आम लोगों के लिए ये शब्द बिल्कुल नया है, इसलिए थोड़ा ध्यान से समझने की जरूरत है। आज हम आपराधिक न्यायशास्त्र के उन तीन इंपॉर्टेंट वर्ड्स या शब्दों के बारे में बात करेंगे। ये ऐसे शब्द हैं जिनको लेकर लॉ या कानून के विद्वान जो होते हैं या विद्वान हैं वो भी टेंशन में रहते हैं, और आज इन्हीं शब्दों को मैं लेकर आया हूं आप सबके सामने बड़ी ही आसान भाषा में। वो तीन शब्द हैं जिसमें पहला है Intention, जिसे हिंदी में आशय कहा जाता है, दूसरा शब्द है Motive और तीसरा है Cause। इंग्लिश समझने वालों के लिए तो ये शब्द आसान है, लेकिन हिंदी वालों के लिए थोड़ा सा मुश्किल है। कारण मैं बता देता हूँ। Cause जो वर्ड है उसको हिंदी में कहते हैं हेतुक और Motive को हिंदी में कहते हैं हेतु। इन शब्दों को लेकर कई बार बड़ा कंफ्यूजन करने वाली सिचुएशन पैदा हो जाती है। कंफ्यूज नहीं होना है, बल्कि इन शब्दों को समझने की कोशिश करिए। हो सके तो समझकर अपनी दिनचर्या में शामिल करें, बोलने में आसानी होगी, याद रखने में भी आसानी होगी। अब यहाँ पर तीन प्रश्न हैं जिनका उत्तर ये तीन बातें देती हैं। पहला why, second what and third how. क्या, क्यों और कैसे। अगर इन तीन शब्दों को समझ गए तो डेफिनेटली आप समझ जाएंगे कि जब भी कभी कोई ऑफेंस या अपराध हुआ तो उसके बाद ऐसी कौन सी बातें हैं जो जरूरी हो जाती हैं उस अपराध को साबित करने के लिए। सबसे पहले आप लोगों को बता दूं कि Intention, वो भी गिल्टी या क्रिमिनल Intention, किसी भी अपराध का आवश्यक तत्व या एसेंशियल एलिमेंट होता है। लैटिन में इसको मेंस रिया बोलते हैं, जिसको आप समझते ही होंगे, और इसके लिए हिंदी में शब्द प्रयोग होता है दुराशय, जिसे हम गिल्टी माइंड या क्रिमिनल Intention कहते हैं, और इसको रेलेवेंट बनाता है इंडियन एविडेंस एक्ट का सेक्शन 14 और 15, जिसमें बताया गया है कि मेंटल एलिमेंट भी रेलेवेंट है और जरूरी भी है, क्योंकि आपराधिक न्याय शास्त्र की थ्योरी कहती है the act is not culpable unless the mind is guilty, यानी जब तक मन ही अपराधी ना हो तब तक कार्य कैसे अपराध होगा। इसे कहा जाता है क्रिमिनल माइंड या गिल्टी Intention या फिर मेंस रिया का सिद्धांत। अगर आप IndianPenalCode पढ़ेंगे तो उसमें चैप्टर 4 में लिखा है, जो कि जनरल एक्सेप्शंस के बारे में बताता है। उसमें कहा गया है कि कुछ भी कार्य आप कर रहे हैं वो माफी योग्य है। क्यों माफी योग्य है? क्योंकि वहां पर क्रिमिनल Intention का अभाव है। फॉर एग्जाम्पल, कोई 3-4 साल का बच्चा कोई एक्ट कर रहा है तो हम उसे जनरली माफी दे देते हैं या वो माफी योग्य होता है और उसको हम सजा नहीं देते। इसका कारण ये है कि वो बच्चा अभी इतना कैपेबल नहीं है कि वो गिल्टी माइंड या क्रिमिनल Intention को कंसीव कर सके। इसे कहा जाता है डोली इनकेपेक्स, यानी अक्षम बच्चा। वो आपराधिक मन ही धारण नहीं कर सकता तो वो कैसे अपराध करेगा।
अब बात आती है Motive की। Motive क्या है, ये एग्जाम में भी आता है, इसलिए ध्यान से समझिए। Motive या हेतु अपराध का आवश्यक तत्व नहीं है, लेकिन जैसे ही ऑफेंस हो गया तो ये रेलेवेंट है और आपको प्रूव करना होगा कि बियॉन्ड ऑल डाउट्स अपराधी ने ही अपराध किए हैं। बियॉन्ड ऑल डाउट्स प्रूव करने के लिए आपको दो प्रश्नों के उत्तर चाहिए होंगे। एक शब्द है कारण, क्या कारण था कि उसने ऐसा किया, कारण या कोज रेलेवेंट है सेक्शन 7 में इंडियन एविडेंस एक्ट में। दूसरा प्रश्न आता है कि Motive क्या था इस अपराध को करने के पीछे। Motive रेलेवेंट है सेक्शन 8 में, सेक्शन 7 में कोज या कारण, सेक्शन 8 में Motive रेलेवेंट है और Intention सेक्शन 14 और 15 में रेलेवेंट है, याद रखिए। Intention या नॉलेज, कई बार किसी कार्य या अपराध के पीछे Intention ना हो लेकिन नॉलेज होती है तो उसको सिमिलर ही माना जाता है क्रिमिनल Intention के लिए। फॉर एग्जाम्पल, ए नाम का एक व्यक्ति बिना किसी Intention के एक चाकू उठाता है, उसकी धार चेक करने के लिए किसी के पेट में घुसा देता है और वो आदमी मर जाता है। अगर वो आदमी पागल नहीं है तो चाकू किसी के पेट में डालना तकरीबन सबको पता है कि ऐसा करने से किसी की भी मृत्यु हो सकती है, इसलिए ये अपराध होगा। यहाँ पर नॉलेज और उसकी Intention बराबर है। हाँ, अगर वो पागल है तो फिर दूसरा केस है, फिर उसको माफी मिलेगी उस केस में। तो Intention क्या है? नॉलेज का अभाव भी Intention हो सकता है, या फिर किसी कार्य को करने के पीछे उसका मन क्या है, ये भी Intention हो सकता है। अभी Intention कैसे हो सकता है, इसका जवाब हमें मिलेगा हाउ से। कोई भी काम हमें कैसे करना है, Motive क्या है, तो Motive होता है मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स। यहाँ पर मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स का मतलब है कि क्या करना है, इसका जवाब हमें Motive देता है, और क्यों करना है इसका उत्तर हमें Cause देता है। किसी भी कार्य को करने का कारण बताएगा कि क्यों ये कार्य करना है। आपका दिमाग थोड़ा सा घूम गया होगा, एक एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए किसी ए नाम के आदमी ने बी नाम के आदमी का मर्डर कर दिया। इसमें सबसे पहले उसकी Intention देखेंगे, क्योंकि हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम ये मानकर चलता है, अगर हम एविडेंस एक्ट के सेक्शन 105 को देखेंगे तो वो कहता है कि जिसने भी अपराध किया है, कोर्ट ये मानकर चलता है कि वो सारे रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करता है, यानी कि ना तो वो पागल है, ना ही वो कोई छोटा बच्चा है और ना ही इंटॉक्सिकेटेड है, और वो क्रिमिनल इंटेंट को धारण करता है, कंसीव करता है। अगर इसके अपोजिट कोई भी बात है तो सेक्शन 105 ये कहता है कि एक्यूज्ड पर ये बर्डन है कि वो उसको प्रूव करे। तो पहली बात यह है कि Intention का होना मतलब आप ये मान कर चलते हैं कि ऐसा हुआ होगा अगर किसी पर कोई आरोप लगता है तो। अब दूसरी बात आती है Motive की। एक आदमी ने दूसरे को चाकू मारा और वो मर गया। अब बात आई कि Intention थी, यहां उससे दो प्रश्न पूछे जाएंगे, क्या कारण था जो उसने ऐसा किया और उसने ऐसा क्यों किया।
अब यहाँ क्या कारण था इसका जवाब देगा Motive, और उसने क्यों किया इसका जवाब देगा Cause, जिसको सेक्शन 7 में रेलेवेंट बताया गया है। इसका एक एग्जाम्पल हमें एविडेंस एक्ट सेक्शन 43 में भी मिलता है। मान लीजिए ए ने बी का मर्डर कर दिया और बताया गया कि जिसका मर्डर हुआ है उसने मर्डर करने वाले के खिलाफ कोर्ट में झूठी गवाही दी थी, जिसके कारण उसको जेल हो गई थी। जब वो जेल में था तो उसने एक अल्टीमेट ऑब्जेक्ट कंसीव किया और वो ऑब्जेक्ट या Motive था कि मैं जेल से बाहर निकलकर इससे बदला लूंगा। ये व्हाट शब्द की समरी कि वो जेल से निकलकर क्या करेगा, बदला लेगा। अब बदला लेने के लिए मारा, ये बात रेलेवेंट हो गई सेक्शन 8 में। फिर बात आई कि बदला क्यों लेना है उससे, यहाँ सेक्शन 7 इस क्यों का जवाब देगा, क्योंकि उसने उसके खिलाफ झूठी गवाही दी थी जिसके कारण उसको जेल हो गई थी। ये कारण था या कॉज था और इसी कॉज से Motive निकला और Intention का उत्तर दे रहा है कैसे या हाउ, यानी कि बदला कैसे लिया जाएगा। अब बदला कैसे ले सकता है कोई? दिखावे में अगर कोई बदला लेना हो तो उससे बड़ी गाड़ी ले लेगा, उसके घर के सामने एक बड़ा सा महल बना लेगा, या फिर कोई ऊंची पोजीशन पे चला जाएगा, या फिर कोई क्रिमिनल अगर कोई, अ, मार पिटाई का किसी तरह का और झगड़ा है तो उसमें ये सोच ले कि क्यों ना इसके बच्चे को किडनैप करके मार डालूं, या फिर क्यों ना इसी को मार डालूं, टेंशन ही खत्म। अब Intention क्या है? हत्या करना, और Motive था बदला लेना, और कारण था क्योंकि उसने उसके खिलाफ झूठी गवाही दी थी जिसके कारण उसको जेल हो गई थी। यहाँ पर तीनों शब्द कॉज, Motive और Intention, जहां Intention ऑफेंस का एसेंशियल एलिमेंट है, कॉज और Motive ऑफेंस हो जाने के बाद रेलेवेंट हो जाते हैं हमारे एविडेंस एक्ट में उस अपराध को साबित करने के लिए। जैसा कि हम जानते हैं कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का एक साधारण सा नियम है जो कहता है कि एक्यूज्ड के अगेंस्ट या आरोपी के विरुद्ध मामले का बियॉन्ड ऑल डाउट्स या सभी शंकाओं से परे साबित होना आवश्यक है। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि ये तीन शब्द Intention, Cause और Motive कितने महत्वपूर्ण हैं और किसी भी अपराध के घटित होने पर वो पूरा केस इन्हीं तीन शब्दों पर टिका होता है। किसी भी प्रकरण में इन तीन शब्दों के उत्तर खोज लो, समझो केस सोल्व। उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे, और अगर नहीं समझ आया तो वापस एक बार रिवाइंड करके देखिए और थोड़ी कोशिश करिए समझने की। और अगर फिर भी कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करके बताइए। मेरा हर बार यही प्रयास रहता है कि कानून की जटिल बातों को सरल भाषा में आप लोगों तक पहुंचा सकूं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा। नमस्कार।